तो आज WWE फैंस के लिए एक बुरी खबर है। हमारे ट्राइबल चीफ और former undisputed universal champion Roman Reigns के फादर सिका अनोआ इस दुनिया से जा चुके हैं। एलेक्सा ब्लिस ने WWE ज्वाइन कर ली है और AJ Lee का रिटर्न भी कंफर्म हो गया है। ऐसे ही कुछ और लेटेस्ट अपडेट हम आपके लिए लेकर आ गए हैं। स्वागत है आपका Wrestling Bro में। मेरा नाम है ऋषभ। जल्दी से स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
No! Oh my God! God! No way! The streak is over. Finished the story!
अपने ट्राइबल चीफ roman reigns के फादर, फॉर्मर WWE सुपरस्टार और hall of famer Sika Anoa'i अब हमारे बीच नहीं है। खुद roman reigns ने ही ट्वीट करके इस न्यूज को सबको बताया है। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि सिका अनोया और उनके भाई एफा अनोया 21 टाइम्स टैग टीम चैंपियन रह चुके हैं। उनकी इस टीम को द वाइल्ड समोन्स भी कहा जाता था। सिका अनोया का आखिरी WWE अपीयरेंस हमें 2020 में देखने को मिला था। roman reigns का आज का दिन काफी मुश्किल भरा रहा, तो roman reigns हम तुम्हारे साथ हैं। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हमने रॉ में देखा था कि जजमेंट डे के मेंबर्स PS5 में गेम खेल रहे थे, तो मैं आपको बता दूं कि ये कंफर्म हो चुका है कि लिव मॉर्गन ने डोमिनिक मिस्टीरियो को बहुत सारे गिफ्ट दिए हैं और वो टीवी और PS5 उनमें से ही एक है। और आपको वो फोटो भी याद होगी जो डोमिनिक मिस्टीरियो जजमेंट डे को दिखा रहे थे, तो वो फोटो भी सामने आ चुकी है और जैसा हम लोग सोच रहे थे वैसा कुछ भी नहीं है। और अगर आपने कल की मंडे नाइट रॉ मिस कर दी है तो मैं आपको बता दूं कि लिव मॉर्गन की इंटरफेरेंस की वजह से जजमेंट डे ने ऑसम ट्रुथ को हराकर वर्ल्ड टैग टीम चैंपियनशिप जीत ली है। मंडे नाइट रॉ में अंकल हाउडी जिस जगह बो डैलिस का इंटरव्यू ले रहे थे वो जगह हम सबकी जानी पहचानी है। अंकल हाउडी ब्रे वाइट के फायरफ्लाई फन हाउस के अंदर ही बो डैलिस का इंटरव्यू ले रहे थे। अगर आपको नहीं पता तो कल के सेगमेंट में ड्रू मैकिंटायर ने AJ Lee को अपनी स्टोरी लाइन में टेक्निकली इन्वॉल्व कर लिया है और रूमर्स आ रहे हैं कि AJ Lee WWE में रिटर्न कर सकती हैं। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि 2015 के बाद AJ Lee किसी भी स्टोरी लाइन का पार्ट नहीं थी और ड्रू मैकिंटायर का एकदम से AJ Lee को मेंशन करना ये स्टोरी लाइन का पार्ट हो सकता है। कल की मंडे नाइट रॉ में चैड गेबल के बैक स्टेज सेगमेंट में हमें एलेक्सा ब्लिस का बैनर देखने को मिला। अब हो सकता है कि ये एलेक्सा ब्लिस के रिटर्न से रिलेटेड हो, क्योंकि रूमर्स आ रहे हैं कि एलेक्सा ब्लिस ने WWE के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है और एलेक्सा ब्लिस जल्द ही WWE में रिटर्न करने वाली हैं। अगर आपको नहीं याद है तो मैं आपको बता दूं कि ब्रे वाइट ने 2017 में एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने बोला था कि बो डैलिस इस समय WWE का सबसे अंडररेटेड रेसलर है। और कल का सेगमेंट देखने के बाद मुझे भी ऐसा लग रहा है कि बो डैलिस सच में काफी समय से अंडररेटेड हैं, क्योंकि कल के सेगमेंट में बो डैलिस ने जो पोटेंशियल दिखाया और जो एक्ट करा वो भाई सच में इंसेन था। लिव मॉर्गन अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे लगातार फनी मीम्स अपलोड कर रही हैं और लिव मॉर्गन ने लिखा है कि daddy's Dom's girl my hero Dominic. मतलब भाई लिव मॉर्गन और डोमिनिक मिस्टीरियो का मैटर अलग ही लेवल चल रहा है। तो इस वीडियो में इतना ही। न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बात करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में इंस्टा की लिंक है, डीएम कर देना। WWE से जुड़ी लेटेस्ट न्यूज तो मैं लाता ही रहूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।